आप धर्म को बीच में लाते हो, राजनीति। राजनीति में धर्म क्यों बजरंग बली तो सबके है ना, कि सिर्फ़ बीजेपी के हैं। लेकिन ये बात जनता को और अच्छी नहीं लगी क्योंकि वो पढ़ा लिखा साक्षर स्टेट है। ये बात ये बात कर्नाटक के लोगों को अच्छी नहीं लगी। मिर्ची की बात थी, मिर्ची वहाँ की खेती है, मिर्ची पे बात हुई, नंदिनी दूध पे बात हुई, करप्शन चालीस परसेंट। पूरे देश में करप्शन होता है ना, लेकिन जिस तरह से कर्नाटक में, इसीलिए हम सकते हैं कि साक्षर स्टेट है वो, पूरे देश में करप्शन होता है, चालीस परसेंट कमीशन तो हर स्टेट में लिया आता है। लेकिन जिस तरह कर्नाटक के लोगों ने खुल के चालीस परसेंट का विरोध किया और सामने लाए और कहा कि ये चुनाव चालीस परसेंट कमीशन पे हो रहा है, इसलिए वहाँ के हम कहते हैं कि साक्षर लोग हैं। जहाँ जहाँ पढ़ाई होती है वो विरोध का मुकाबला करता है, वो बोलता है। तो कर्नाटक में मेन मुद्दा जो था, पहले मिर्ची का था, फिर अमूल दूध और नंदनी का था, फिर उसके बाद ये लोगों ने बजरंग दल को बैन करके कांग्रेस ने जो हिम्मत का काम किया है।
अब इसलिए पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लग रहे हैं।
पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे तो भाजपा के लोग लगाते हैं, पाकिस्तान से इनको बहुत प्यार है प्यार है। कोई मैं डीवी डिबेट करता हूँ, जो भी भाजपा का प्रवक्ता है आते ही पाकिस्तान का नाम लेता है। मतलब अगर बात आप आप सेवई की बात करेंगे तो पाकिस्तान की सेवई की बात करेगा, आप अगर ईद की बात करेंगे तो पाकिस्तान की ईद की बात करेगा, आप अगर भारत के किसान की बात करेंगे तो कहेगा कि पाकिस्तान के किसान मर रहा है उस पर बात करो। अरे भाई भारत का किसान मर रहा है हम उस पर बात नहीं करें, पाकिस्तान के किसान बात करें। अगर तेल की बात आएगी तो कहेगा पाकिस्तान में ढाई सौ रुपये लीटर बिक रहा है। अगर हम कहे कि भाई आटा महंगा हो रहा है दाल, तो कहता है पाकिस्तान की बात देखो वहाँ दो सौ रुपये किलो आटा बिक रहा है, अरे वहाँ देखो तेल इतना महंगा बिक रहा है। अरे भाई तुम पाकिस्तान में ही पैदा होते तो ज़्यादा अच्छा रहता। इतना
कर्नाटक चुनाव को लेकर टीवी अखबार की राय है कि मुस्लिम समाज ने एकजुट होकर कांग्रेस को वोट दिया। बोकालिंगा, लिंगायत, एससी, एसटी, मुस्लिम किसको दिया, सब राय है। सवर्ण समाज ने किसको वोट दिया ये कोई नहीं बता रहा है। उसमें ब्राह्मण समाज ने किसको वोट दिया वो कोई नहीं बता रहा है। मेरे साथ सोशल एक्टिविस्ट, पॉलिटिकल नेता और टीवी अखबार के टीआरपी मैन FAZIL AHAMAD हैं। फजील भाई, कर्नाटक में मुसलमानों ने सब कांग्रेस को वोट दे दिया, बीजेपी को क्यों नहीं दिया मुसलमानों ने?
देखिए बीजेपी तो मुसलमान का वोट चाहती भी नहीं है, वो तो कहते हैं कि हम गंगा जल से धो देंगे अगर मशीन, अगर ये लोग हमको वोट दे देंगे तो, शुद्ध करने की बात करते हैं। मुसलमान को कि अगर मुसलमानों ने मशीन में वोट दिया तो हम ईवीएम को गंगा जल से शुद्ध करेंगे।
क्या कहते हैं? ये कहा किसने बोला है?
सब लोग अभी प्रवीण तोगड़िया कल बोल रहे थे, अम्ब्रेला है जिसमें कई तीलियों से उसको छतरी को बनाया जाता है, तो सब एक हैं।
और आगे थोड़ा सा, हाँ, हाँ। हम्म।
बीजेपी खुद अच्छी अच्छी बात करती है, कुछ लोगों को रखा है जैसे बजरंग दल जो क्रिमिनल एक्टिविटी करता है, अपराधी तत्व के लोग उसमें शामिल हैं।
अभी साबित नहीं हुआ है।
नहीं अब साबित होगा ना, साबित साबित।
अभी तो बैन की बात, आपको लगता है कांग्रेस बैन करेगी?
देखिए इंस्पेक्टर सुबोध की हत्या किसने किया?
फादर स्टेंस को जान से मार डाला। ऐसे हजारों देश में घटनाएं घटी जिसमें बजरंग दल सीधे सीधे इन्वॉल्व है। पर कांग्रेस का सॉफ्ट कॉर्नर था तब, इसलिए बातें सामने नहीं आती थी।
तो मतलब बजरंग दल को कांग्रेस ने पाला है।
इसके आज बजरंग दल कोई पाँच साल चार साल का संगठन तो है नहीं, काफ़ी लंबे समय से काम कर रहा है, तो इस पर तो बात पहले कभी हुई नहीं। ये तो कांग्रेस की इस बहादुरी को जनता ने जो है, मुसलमान खास करके जो बात हुई कर्नाटक के अंदर, मुसलमान, ओबीसी, दलित, सब लोगों ने सबने ये पसंद किया। सिर्फ मुसलमान ने नहीं, बुद्धिस्ट ने, ईसाई ने, आदिवासी ने, कम आदिवासी, दलित, मुसलमान, सबको ये बात पसंद आई कि बजरंग दल को बैन कीजिए। ये बात जनमानस में है। इंस्पेक्टर सुबोध की उत्तर प्रदेश में हत्या हुई और हत्यारों से भाजपा के मंत्री माला पहनाने जेल में गए। इससे बड़ा और क्या प्रूफ होना चाहिए? आप सोचिए इस चीज़ को। मैं तो कहता हूँ कि वहाँ कई मामले थे, लेकिन बजरंग दल को और उसके बाद भी जिस तरह से बीजेपी ने इसको बजरंग बली से जोड़ दिया, ये और भी बैकफायर कर गया, क्योंकि जनता ये कह रही है कि आप धर्म को बीच में लाते हो, राजनीति राजनीति में धर्म क्यों? बजरंग बली तो सबके है ना, कि सिर्फ बीजेपी के हैं। लेकिन ये बात जनता को और अच्छी नहीं लगी क्योंकि वो पढ़ा लिखा साक्षर स्टेट है, ये बात और अच्छी नहीं लगी।
मतलब जहाँ बीजेपी को वोट मिलता है वो पढ़ा लिखा नहीं है।
अब देखिए उस हिसाब से तो हम बाकी स्टेट को तो उतना साक्षर नहीं मान सकते ना, क्योंकि कर्नाटक और दक्षिण भारत के राज्य उत्तर भारत से तो आगे है ही है, उसमें कहना नहीं है। और ये कोई नंबर भी हमारे देश का ही है, और हम लोग को दिक, ये सभी नेताओं को सोचना चाहिए कि हम बाकी लोग क्यों पीछे हैं। वहाँ नंदिनी दूध का मामला, नंदिनी और अमूल का मामला आपने सुना होगा। ये लोग अमूल जो है उन पचपन रुपये लीटर दूध देता है पब्लिक को, और जन किसान से लेता है इकतीस रुपये लीटर, और नंदिनी जो है बत्तीस रुपये लीटर किसान से लेकर के उनतालीस रुपये लीटर देती है। और हमारे गृह मंत्री जी जा करके अमूल को इनाग्रेशन किए और नंदिनी पर दबाव बनाए कि आप इनके साथ ज्वाइंट वेंचर करके काम कीजिए। ये बात कर्नाटक के लोगों को अच्छी नहीं लगी। मिर्ची की बात थी, मिर्ची वहाँ की खेती है, मिर्ची पे बात हुई, नंदिनी दूध पे बात हुई। करप्शन चालीस परसेंट, पूरे देश में करप्शन होता है ना, लेकिन जिस तरह से कर्नाटक में, इसीलिए हम कहते हैं कि साक्षर स्टेट है वो, पूरे देश में करप्शन होता है, चालीस परसेंट कमीशन तो हर स्टेट में लिया आता है। लेकिन जिस तरह कर्नाटक के लोगों ने खुल के चालीस परसेंट का विरोध किया और सामने लाए और कहा कि ये चुनाव चालीस परसेंट कमीशन पे हो रहा है, इसलिए वहाँ के हम कहते हैं कि साक्षर लोग हैं। जहाँ जहाँ पढ़ाई होती है वो विरोध का मुकाबला करता है, वो बोलता है। तो कर्नाटक में मेन मुद्दा जो था, पहले मिर्ची का था, फिर अमूल दूध और नंदिनी का था, फिर उसके बाद ये लोगों ने बजरंग दल को बैन करके कांग्रेस ने जो हिम्मत का काम किया है।
अब इसलिए पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लग रहे हैं।
नहीं, पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे तो भाजपा के लोग लगाते हैं, पाकिस्तान से इनको बहुत प्यार है प्यार है। कोई मैं डीवी डिबेट करता हूँ, जो भी भाजपा का प्रवक्ता है आते ही पाकिस्तान का नाम लेता है। मतलब अगर बात आप आप सेवई की बात करेंगे तो पाकिस्तान की सेवई की बात करेगा, आप अगर ईद की बात करेंगे तो पाकिस्तान की ईद की बात करेगा, आप अगर भारत के किसान की बात करेंगे तो कहेगा कि पाकिस्तान के किसान मर रहा है उस पर बात करो। अरे भाई भारत का किसान मर रहा है हम उस पर बात नहीं करें, पाकिस्तान के किसान बात करें। अगर तेल की बात आएगी तो कहेगा पाकिस्तान में ढाई सौ रुपये लीटर बिक रहा है। अगर हम कहें कि भाई आटा महंगा हो रहा है दाल, तो कहता है पाकिस्तान की बात देखो वहाँ दो सौ रुपये किलो आटा बिक रहा है, अरे वहाँ देखो तेल इतना महंगा बिक रहा है। अरे भाई तुम पाकिस्तान में ही पैदा होते तो ज़्यादा अच्छा रहता। इतना प्यार है पाकिस्तान से इन लोगों को, इन ये लोग तो मन से पाकिस्तानी है, क्योंकि ये लोगों का वहाँ हिंदू कुश पर्वत जो था ना, असली जगह वही है। हिंदू का जो स्थान है ना वो पाकिस्तान है। क्योंकि नहीं विवादित नहीं बोल रहे, सुन लीजिए आप सभी असली सिंधु नदी की इस तरफ रहने वाले को हिंदू कहा जाता है।
फिर आप विवादित बयान दे रहे हैं।
सैंधु था, सैंधु से हिंदू बना, तो हिंदू का असली स्थान पाकिस्तान सिंधु नदी की इस तरफ।
तो वो सुधा आपका दोस्त जो है वो सुरेश चौहान को तो कह रहा है पीए के ऊपर कब्जा होगा,
अरे हम तो कह रहे हैं पाकिस्तान पे कब्जा करो, हम भाजपा के साथ हैं। यदि इस्लामाबाद पे तिरंगा फहराएं, कल चलना है, हम खुद बंदूक लेके खड़े हुए, हम कैडेट रहे हैं, हम सरकार के साथ हैं। भाजपा की किसी बात से हम अगर इत्तेफाक नहीं रखते, लेकिन हम इस्लामाबाद पे तिरंगा फहरा दे, अखंड भारत बनाना है ना भारत को, तो बांग्लादेश, पाकिस्तान और श्रीलंका को मिलाए बगैर ये अखंड भारत कैसे बनेगा?
अफगानिस्तान भी।
अफगानिस्तान, कजाकिस्तान, ईरान के बॉर्डर से शुरू होगा, चाबहार जो बंदरगाह है वहाँ से लेकर सम्राट अशोक का भारत जो था ना, वो अखंड भारत था। जो सम्राट अशोक का भारत चाहिए हमको वापस। इसके लिए मैं भाजपा के साथ, अगर पाँच सौ रुपये किलो आटा बेचे तो हमको कोई दिक्कत नहीं, लेकिन अखंड भारत में पाकिस्तान को भारत मिला दो, ये हमारी इच्छा है। ये लोग तो सुबह से शाम कभी भी टीवी डिबेट में जाता हूँ, कोई बात कीजिए तो पाकिस्तान का नाम आता है। हम करें भाई इतना प्रेम है तो, तो पाकिस्तान चले जाओ।
लेकिन टीवी वाला कह रहा है सब मुस्लिम एकजुट होकर वोट कर दिया इसलिए कांग्रेस जीत गई। हिंदू वोट, बीजेपी का वोट तो बढ़ा ही है, घटा नहीं।
देखिए भारत संविधान का देश है और जनता संविधान से सुरक्षित है, किसी धर्म से सुरक्षित नहीं है, ना किसी संगठन से सुरक्षित है। हम सब संविधान से सुरक्षित हैं। यही कर्नाटक में कितना दलित उत्पीड़न का अत्याचार का घटनाएं होती हैं, तो बजरंग दल से हर कोई नाराज था। और आपसे बता दें, मुसलमान की जब बात कर रहे हैं ना, वहाँ एक पीएफआई संगठन था जो कर्नाटक में सबसे ज़्यादा एक्टिव था। करीब डेढ़ सौ सीटों पर वो लोग दस हज़ार, आठ हज़ार, पंद्रह हज़ार, चौदह हज़ार वोट पाते थे। इस बार पीएफआई बैन कर दिए। जब बैन कर दिए तो बीजेपी ने पैर में कुल्हाड़ी।
तो ये उल्टा पड़ गया बीजेपी को पीएफआई बैन करने से नुकसान हो गया।
सर बहुत बड़ा नुकसान हो गया। आज सरकार होती नहीं नहीं करना नहीं नहीं जी जी, वहाँ देखिए दक्षिण भारत में कहीं केरला हो या कर्नाटक हो, तमिलनाडु तो छोड़ दीजिए,
ओवैसी नहीं वोट काट पाए, बीएसपी भी वोट नहीं काट पाई, पीएफआई। ये एक बड़ा पॉइंट की बात है। बीजेपी के नेता अगर सुन रहे हो तो अमित शाह जो उनके चाणक्य हैं उन तक जरूर पहुंचाए। पीएफआई जो हर सीट पर आठ से दस हज़ार वोट काटती थी,
पंद्रह हज़ार तक पाए, उन्नीस हज़ार तक पाए हैं
उन्नीस हज़ार तक वोट काटती थी कर्नाटक में मुसलमानों का, वो पीएफआई के बैन होने की वजह से चुनाव नहीं लड़ पाए और वो वोट चला गया कांग्रेस को।
मुसलमानों का। कांग्रेस की तरफ।
मतलब जितना मुस्लिम संगठन, जितना मुस्लिम पार्टियां बनेंगी उससे तो बीजेपी को फायदा ही है,
निश्चित रूप से भाजपा तो चाहती है कि और मुसलमान पार्टी बन जाए। और पीएफआई बैन होने के, देखिए ये लोग कहते हैं कि मुसलमानों का कोई संगठन, चलिए पीएफआई तो एक मतलब पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन था, सोशल ऑर्गेनाइजेशन था, धरना प्रदर्शन भी करता था। जमात तबलीग, ये लोग बेचारे सिर्फ नमाज पढ़ते हैं, अल्लाह की बात करते हैं, मस्जिद में नमाज पढ़ते हैं। आप उनको मार भी दीजिएगा ना, वो पलट के नहीं देखते हैं कि किसने हमको मारा, अल्लाह इनका भला करके आगे निकल जाते हैं। कभी आप तबलीग जमात की किसी कार्य, आप देखिए पचास पचास की संख्या सड़क के किनारे से जाते हैं। कोरोना के समय में जिस तरह से तबलीग के पीछे ये लोग पड़े थे, ऐसा शांत प्रिय संगठन जो कोई पॉलिटिकल एक्टिविटी उनकी नहीं है, कोई सामाजिक कार्य वो लोग नहीं करते, सिर्फ नमाज पढ़ते हैं और अल्लाह का काम करते हैं। बाकी सब ब्लड डोनेट करेंगे, कैंप लगाएंगे, लेकिन कभी मुंह नहीं खोलते वो लोग, कभी सरकार के खिलाफ नहीं बोलते, किसी नेता के खिलाफ नहीं बोलते, कभी धरना नहीं लगाते, कभी लिख के किसी थाना में एप्लीकेशन नहीं देते। उनको एक कई बार जेलों में लोगों ने बंद किया, वहाँ भी नमाज पढ़ रहे, एप्लीकेशन नहीं दिए जमानत की अपने, वहीं नमाज पढ़ रहे। सरकार ने पूछा तुम लोग जमानत क्यों नहीं करे? कर रहे अल्लाह का काम करना यहीं कर लेंगे, जेल में कर लेंगे, सरकार का खाना मिल रहा है, क्या दिक्कत है। सरकार ने खुद छोड़ा उनको। इंदिरा गांधी जी जी थी जब, उन्होंने इस पर इंक्वायरी कराई तबलीग जमात पर, लेकिन क्लीन चिट मिला। ऐसे संगठन को भी इस देश के अंदर कोई सरकार यानी भाजपा सरकार नहीं चलने देना चाहती, तो पीएफआई तो पॉलिटिकल संगठन है। और चूंकि पॉलिटिकल संगठन में वो लोग बिहार बंगाल तक जा रहे थे और वो लोग खुलेआम आरएसएस की बात करते थे, इसलिए इनके चिपते थे ये लोग। तो कोई देखिए ट्रेनिंग सेंटर नहीं पकड़ा, कोई आर्म्स नहीं पकड़ा, कोई कुछ नहीं, एक चार पन, पाँच पन्ने का कागज़ पकड़े, चलिए उस पर हमको बात नहीं करना है, सरकार कह रही है आतंकवादी संगठन है, चलिए कोई बात नहीं, कोर्ट तय करेगी कि क्या काम करते। लेकिन पीएफआई को बैन करके भाजपा ने अपने पैर में कुल्हाड़ी मार दी कर्नाटक में।
कम से कम कर्नाटक में।
क्योंकि अगर जैसे बजरंग दल
अच्छा, राजस्थान में भी पीएफआई चुनाव लड़ती तो मतलब बीजेपी को फायदा ही होता उस हिसाब से।
नहीं, वहाँ पे हमारे भाईजान हैं, पीएफआई अभी तो नॉर्थ में पैर फैला रही थी, और अगर लड़ती भी तो भी तो बीजेपी को फायदा होता ना।
केरल में भी चुनाव लड़ती थी पीएफआई,
नहीं, केरल और कर्नाटक में तो बहुत मजबूत थी, तमिलनाडु में भी, केरल कर्नाटक तमिलनाडु, थोड़ा हैदराबाद भी, भी उन लोग का हारा था। खैर अगर पीएफआई होती तो इनको उत्तर प्रदेश, बंगाल, बिहार हर जगह।
ओवैसी फैक्टर भी नहीं चला।
नहीं, ओवैसी फैक्टर तो कभी भी नहीं चलता। बिहार में चार सीट जो पूर्णिया, अररिया के और किशनगंज में जो मिल गया, वो एक अलग फैक्टर था।
हिंदू क्यों नाराज हुए बीजेपी से? बिना मुसलमान के साथ हैं, हिंदुओं से, हिंदुओं ने भी तो वोट किया होगा।
नहीं, हिंदू नाराज नहीं है बीजेपी। नहीं सर, हिंदू हिंदू नाराज नहीं है। हिंदू ने तो पूरा चौंसठ सीट आई है तो हिंदुओं का वोट न मिला है। हिंदू इस देश में बीस करोड़ है बस।
सबको हिंदू मत समझिए, दलित आदिवासी हिंदू नहीं है ना, आदिवासी हिंदू नहीं है।
ये तो कॉन्स्टिट्यूशनल टर्म्स है, लेकिन
नहीं नहीं ऐसा रे, पाँच लाख आदिवासी आए थे जंतर मंतर पर और कहे कि हमको हिंदू में गिनती मत करो, हम हिंदू नहीं है, हमारा सरना कोड भी अलग कीजिए। बात इस देश में जब लिंगायत की हो रही है, यादव कहते हैं ना, हिंदू कहाँ कहते हैं? कुर-, कुर्मी कहते हैं ना, कुशवाहा कहते हैं, हिंदू कहाँ कहते हैं उसको? यादव कहते हैं, हिंदू कहाँ कहते हैं? हिंदू जितने थे कर्नाटक में उतना तो बीजेपी को पूरा वोट मिला, एक भी वोट नहीं कटा है। वोट किसका कटा है? आदिवासियों का, दलितों का, पिछड़ों का, मुसलमानों का। ये सारे लोग एकजुट हुए हैं, जो समाज के, जो ये सरकार जिनको बहिष्कृत कर रही है, जिनको दबा रही है, वो सब एकजुट हुए हैं और सब लोग बजरंग दल से परेशान हैं। किसी के आ, बजरंग दल वाले ना वैलेंटाइन डे पर लड़कियों को मारते हैं। प्यार का त्यौहार है, बच्चों का एक,
ये मुसलमानों की तरफ से भी शुरू हो गया है भगवा जिहाद के नाम पर। अगर मुस्लिम लड़की कोई हिंदू लड़के के साथ दिख जाता है तो लोग उसको वीडियो बना रहे हैं, मारपीट कर रहे हैं।
ये गलत है।
कई ऐसे वीडियो सामने आ रहे हैं और बाकायदा वो जो शोएब जामई है इस पर लिख रहे हैं।
देखिए मैं बिल्कुल ठीक है, इस तरह की जो क्रिया की प्रतिक्रिया होती है, लोग उस तरफ से भी कर रहे हैं। और बी-, मुसलमान बीजेपी में नहीं है क्या? आरएसएस नहीं, हम भी, हम दोनों तरफ को ठीक नहीं मानते हैं।
तो आप इसको ठीक मानते हैं, उधर लव जिहाद उधर भगवा जिहाद।
हमें संविधान को कोई भी कंप्लेंट है, किसी से कोई समस्या है तो हम क्यों मारेंगे? थाना में जाएंगे ना, सौ नंबर फ़ोन कीजिए, पुलिस की मदद लेंगे, संविधान की मदद लेंगे। जब हम बात संविधान की कर रहे हैं तो हर मामले में मेरे लिए सबसे बड़ी चीज़ है संविधान। अगर मेरे कोई लड़की किसी भी हिंदू के साथ शादी कर ले, कोई दिक्कत नहीं है, शादी करे, पर अगर वो कुछ गलत कर रहा है तो उसकी कंप्लेंट थाने में होनी चाहिए। कोई हिंदू मुसलमान की शादी करा, अगर उसके परिवार को कोई ऐतराज़ नहीं है तो दूसरे किसी को ऐतराज़ नहीं होना चाहिए। और भारत का संविधान और सरकार तो
लेकिन भारत का संविधान तो परिवार भी एतराज, अगर बच्चे बालिग हैं तो परिवार भी उनको नहीं रोक सकता है।
देखिए परिवार भी रोक नहीं सकता है संवैधानिक रूप से। यहाँ यादव अगर राजपूत से शादी कर लेना तो भी गोली चल जाती है, ऐसा नहीं है।
हाँ, जाति तो है।
मुसलमान में भी है, शेख सैयद अंसारी में भी अगर शादियाँ बहुत दिक्कत होती है,
2014 ये ये जो कर्नाटक चुनाव का 2024 पर क्या असर रहेगा, आपको क्या लगता है?
बहुत बड़ा असर है ये तो। ये तो झाड़ू की एक तिली निकल गई, झाड़ू होता है ना, उसकी एक तिली निकल जाए ग्रिप कमज़ोर हो जाती, फिर झाड़ू बिखरने में टाइम नहीं लगता है। जब तक कि ये कर्नाटक के चुनाव ना पहली तिली है, झाड़ू की पकड़ ख़त्म। जैसे ही एक तिली निकला झाड़ू ढीला होगा, फिर दूसरी तिली अपने आप निकलना शुरू हो जाएगी। और ये समस्या सिर्फ कर्नाटक की नहीं है, करप्शन कर्नाटक की समस्या है, पूरे देश की समस्या है। चालीस परसेंट कर्नाटक में थोड़ी लिया जा रहा है, पूरे देश में लिया जा रहा है। तो और दूध की समस्या कर्नाटक की थोड़ी है, लॉ एंड ऑर्डर की समस्या, बजरंग दल की समस्या, गुंडागर्दी की समस्या, कोई किसी लड़की की अपनी पसंद से शादी करे, कुछ भी करे, जो कुछ भी इस देश के अंदर होना चाहिए सब कुछ संविधान से होना चाहिए। संविधान ने जो हमको इजाज़त दी है, अगर हम मसल्स मैन नहीं है, अगर हमारे पास चार राइफल है तो हम किसी को दबा लें, और अगर हमारी सरकार में पहुंच है, थाना में एफ आई आर नहीं होगा तो कोई किसी को मार दे, यही तो हो रहा है ना। इसलिए इन सारे संगठनों को जो ये कहते हैं कि सरकार हम चलाएंगे, पैरेलल सरकार चलाना चाहते हैं लोग, ये गलत है, इनको बैन करना चाहिए। पीएफआई बैंड हुआ, हम ठीक है, उस तरह के सारे संगठनों को आप बैन कीजिए। सोशल, आप कोई भी सोशल ऑर्गेनाइजेशन काम, कोरोना में खाना कौन पहुंचा रहा था, बॉडी को डिस्पोज कौन कर रहा था, इस तरह के बाढ़ में कौन काम करता है, सूखा में कौन काम करता है, कोई दिखता है? तब तो कोई नहीं दिखता है कि हम हिंदू हैं, हम मुसलमान हैं। बाकी जब कोई सोशल पॉलिटिकल काम करने के लिए आपको उत्तेजना फैलाने वाला, राजनीति में उत्तेजना फैलाई जाती है, जैसे हम आपको गाली दें तो आप हमको गाली देंगे, ये माहौल बनाने के लिए राजनीति की जाए,
विपक्षी यूनिटी जो नीतीश कुमार कोशिश कर रहे हैं उसमें कुछ दिख रहा है उसका कुछ?
बहुत अच्छा असर है। ये आप देखिए, कर्नाटक में पिछले चुनाव को याद किए 2019 के, सभी नेता एक मंच पर थे जेडीएस के साथ, लेकिन चुनाव लोग बुरी तरह हारे थे, कोई नहीं था। इस बार कोई नहीं गया, सब अपनी अपनी जगह पे हैं। कर्नाटक की टीम कर्नाटक में काम कर रही है, वहाँ कांग्रेस की लीडरशिप को किसी ने डिस्टर्ब नहीं किया, कोई नहीं गया, ममता जी भी नहीं गई, कोई भी नहीं गया कांग्रेस की मदद करने। कांग्रेस और वहाँ के नेता ही अपना काम किए, तो आज रिजल्ट बहुत अच्छा आया है। निश्चित रूप से कर्नाटक में जीत कांग्रेस की हुई है, इसमें देश के सभी गैर भाजपाई लीडर जितने भी हैं सबका सहयोग रहा है, और ये एक बहुत अच्छा सूरज की पहली किरण कर्नाटक से निकल रही है जो पूरे देश को जाएगी। 24 में इसका बहुत असर पड़ेगा और अब तो उत्साह हो गया है कांग्रेस के कार्यकर्ताओं में भी और दूसरे दल के लोगों में, सेकुलर फोर्सेस के नेताओं में और कार्यकर्ताओं में एक बहुत बड़ा उत्साह आया है। कर्नाटक बड़ा चुनाव है ना, बड़ा स्टेट है।
तो ये थे FAZIL AHAMAD, ये कह रहे हैं कि आ, मुसलमानों ने ही नहीं, S C S T O B C शोषित वंचित समाज ने कांग्रेस को वोट दिया है और इसलिए नतीजे इस तरह के आए हैं और इसका ज़्यादा असर 2024 में भी होगा। आप लोग की क्या प्रतिक्रिया, आप इनकी बातों से सहमत है असहमत है, अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए। कैमरा आशीष के साथ shambhu कुमार सिंह, National Dastak, दिल्ली। National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।